सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज हम बात करने वाले एक ऐसे स्कूटर जो कि कमर्शियल यूज़ के हिसाब से बहुत सही बनाई गई है। हम बात कर रहे हैं DISPATCH की। वैसे तो ये इंडिया की फर्स्ट और इन होम डेवलप्ड हुई वाली एक electric scooter है। वैसे तो इस गाड़ी की जो लॉन्चिंग है वो नेक्स्ट ईयर फर्स्ट क्वार्टर में है, अभी नहीं है, बट इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया कि ये इंडिया में बहुत जल्द आने वाली है। ये बेसिकली उनको फोकस करते हुए बनाया गया है जो कि कमर्शियल यूज़ के लिए ज़्यादा प्रेफर करते हैं। हालांकि इसमें डे टू डे एक्टिविटी जो फैमिली वाले लोग हैं वो भी इस गाड़ी को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें अटैचमेंट्स बहुत ज़्यादा है जो कि देखने को मिल रही है। इस कंपनी की तरफ से मुझे मेल आया था कि इसके ऊपर भी आप एक प्रकाश डालेंगे या थोड़ा डिटेलिंग करेंगे तो एटलीस्ट हमें भी अच्छा लगेगा। तो यस, हम वैसे भी EV स्टार्टअप्स को थोड़ा इनिशिएटिव के हिसाब से उनको थोड़ा सपोर्ट और उनके हिसाब से थोड़े वीडियो हम ज़रूर क्रिएट करते हैं। कोई पैसा नहीं मिलता, कुछ नहीं मिलता, जस्ट हम EV को प्रमोट करना चाहते हैं। इस कारण से हम EV से रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं कि जो भी नई कंपनी है उसके एक्चुअल थोड़ी डिटेल हम दे दें। हालांकि अच्छी बुरी है वो तो हम जब राइड करेंगे तभी हम बता पाएंगे। बट अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी की तो यहाँ पे बहुत ही मिनिमलिस्टिक डिज़ाइन है, काफ़ी रिजिड बॉडी है, अर्गोनॉमिक्स भी बहुत ही मिनिमलिस्टिक है, क्योंकि इस गाड़ी को टफ बनाया गया है with minimalistic design. Front end देखेंगे तो यहाँ पे एलईडी सेटअप है और छोटा सा एलईडी जो हेडलाइट है उसी के अंदर डीआरएल्स भी दिए एंड उसी के अंदर ही इंडिकेटर्स दिए, यानी कितना मिनिमलिस्टिक डिजाइन रखा गया है इस गाड़ी का। फ्रंट का जो सस्पेंशन है वो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है एंड यहाँ पे काफ़ी रिजिड और बोल सकते हो कि शॉक एब्जॉर्बर दिया गया है जो कि वेट को भी अच्छे से होल्ड कर सके, साथ ही साथ अच्छी राइडेबिलिटी भी प्रोवाइड कर सके। फ्रंट का टायर अलॉय व्हील है एंड यहाँ पे आपको मिलता है डिस्क ब्रेक। फ्रंट में छोटा सा एप्रॉन देखने को मिलता है। हैंडल बार ऐसा है कि लाइक उसमें इंडिकेटर्स को इनबिल्ड किया गया है। और अगर मैं इसके इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करूँ तो डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन है। यहाँ पे कोई एलसीडी टच स्क्रीन या ऐसा नहीं है कि पूरा एलसीडी स्क्रीन है, ज़्यादा ब्राइटनेस के साथ है, नॉर्मल है, बट बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे देता है लाइक बैटरी, रेंज एंड कितने की टॉप स्पीड चल रही है, वेदर कैसा है, सब कुछ, Bluetooth कनेक्टिविटी है कि नहीं। उसके नीचे एक वाटरप्रूफ बॉक्स दिया गया है एंड उस बॉक्स में आप अपने मोबाइल या टैबलेट ये जो भी चीज़ रखना चाहे वो रख सकते हैं। प्लस वो वायरलेस चार्जिंग के साथ आता है, प्लस वो आपके गाड़ी के साथ कनेक्ट भी हो जाता है। टर्न बाय टर्न नेविगेशन आप देख सकते हैं। इवन वो बॉक्स कवर्ड रहता है फाइबर ग्लास से एंड यहाँ पे वाटरप्रूफ हो जाता है, जिससे कि एक कमर्शियल यूज़ के हिसाब से गाड़ी में जो चीज़ होनी चाहिए वो तो है, यानी किसी को भी अलग से मोबाइल होल्डर लगाने की जरूरत नहीं, कंपनी खुद ही प्रोवाइड कर रही है। यहाँ पे जो सीट है, फ्रंट सीट, यहाँ पे मतलब दो सीट है, फ्रंट एंड रियर सीट, हम उसको सिंपल स्प्लिट सीट बोलते हैं। तो फ्रंट सीट के नीचे आपको डुअल बैटरी सेटअप देखने को मिलता है एंड दोनों ही आपको स्वाइपेबल सिस्टम के साथ मिलता है। बट इसको स्वाइपेबल सिस्टम आने में काफ़ी समय है, बट स्वाइपेबल सिस्टम यहाँ पे मिल रहा है कि इन फ्यूचर अगर ये स्वाइपेबल सिस्टम इंडिया में पूरा का पूरा स्टेबल करते हैं, साथ ही साथ पूरा का पूरा बनाते हैं, दैट टाइम ये वर्क करेगा। अदरवाइज आपको यहाँ पे चार्जिंग मिलेगा, साथ ही साथ फास्ट चार्जिंग नेटवर्क भी ये बनाने वाले हैं इन फ्यूचर। दो बैटरीज होगी, बैटरी कैपेसिटी कितनी है अभी तक तो कंपनी ने ये सारी चीज़ नहीं बताई है। बट जो रियर सीट है वो सीट कम बोल सकते हो, वहाँ पे मल्टीपल चीज़ें यूज़ कर सकते हो, लाइक मल्टीपल एसेसरीज इसके साथ मिल सकती है, लाइक पाइनियर्स, इवन आपको किचन से रिलेटेड अगर कोई आपका शॉप ओपन करना चाह रहे हो, मतलब ऑन गोइंग में आपको शॉप चलाना है, इवन जो पीछे एक बॉक्स भी लगा सकते हो जो कि रेफ्रिजरेटर की तरह हो सकता है, तो एन नंबर ऑफ एक्टिविटी आप उसमें कर सकते हैं। एंड ये सारी चीज़ें जब कंपनी लॉन्च करेगी इस गाड़ी को तब वो पब्लिश कर देंगे कि एक्चुअल में वो क्या-क्या एसेसरीज प्रोवाइड कर रहे हैं, एंड ये कस्टमाइजेबल होगा आपके हिसाब से। रियर एंड की बात करूँ तो यहाँ पे भी बहुत छोटा सा एलईडी टेल लाइट देखने को मिलता है एंड एलईडी इंडिकेटर्स। रियर में टायर हगर दिया गया है, साथ ही साथ यहाँ पे मिलता है आपको रियर में disc brake, mid set motor है, चेन ड्राइव के साथ आएगी या बेल्ट ड्राइव के साथ आएगी ये कंफर्म नहीं है, वो तो जब आएगी तभी हमको पता चलेगा। एंड जो यहाँ पे बैटरी यूज होगी that is lithium ion battery, जो कि अगेन काफ़ी अच्छी बैटरी मानी जाती है। लेकिन कितने कैपेसिटी है, कितने वोल्ट की है, कितने एम्पियर की है, ये अभी कंफर्म नहीं किया है कंपनी ने। ये तो धीरे धीरे ये कंपनी आगे जब इस गाड़ी को और डेवलप करना, आर एन डी करना स्टार्ट करेगी, तब ये और चीज़ें सामने आएगी। वैसे तो अगर इस गाड़ी की कॉन्सेप्ट की बात करूँ तो ये मेरे को थोड़ा थोड़ा जो शार्क टैंक में आया था ना, रेव एम्प करके एक कंपनी थी, उन्होंने भी ऐसे ही कुछ मॉड्यूल सजेस्ट किया था शार्क टैंक में, सेम वैसा ही कुछ देखने को मिल रहा है, बट ये थोड़ा मॉडर्न के हिसाब से अच्छा लग रहा है। अब वाली कंपनी गाड़ियों को कब लॉन्च करेगी ये नहीं पता, बट ये तो भाई कंफर्म कर चुके हैं कि नेक्स्ट ईयर फर्स्ट हाफ में ये कभी भी लॉन्च कर सकते हैं। इस कंपनी के जो सीईओ है और बोल सकते हो को फाउंडर है, जिनका नाम है रजित आर्य, और इन्होंने ही इस गाड़ी को पूरा मेड इन इंडिया बनाया है। प्राइस अभी तक कंफर्म नहीं है, but we are expecting 1.10 to 1.15 lakh after subsidy. इस गाड़ी का प्राइस लगभग अस्सी हज़ार से सत्तर हज़ार के बीच में रह जाएगा, लेकिन वो तो जब आएगा तभी हमको पता चलेगा कि एक्चुअल में प्राइस क्या है और उसकी सब्सिडी क्या है, क्योंकि एसेसरीज अगर लगवाते हैं तो उसका प्राइस भी अलग से चार्ज होगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था इस गाड़ी के ऊपर। अगर आपको और भी कुछ जानना है तो प्लीज़ comment करके ज़रूर बता दीजिए। एंड इसको कंक्लूड करते हुए एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, कल का एक वीडियो था जो कि EV संडे है, उसमें एक चीज़ गलत हो गया था जो कि थोड़ा सा रिसर्च में दिक्कत हो गया, क्योंकि मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया से ये न्यूज़ उठाया था कि गवर्नमेंट ने EV गाड़ियों को लॉन्च करने से मना किया जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट ना होगा। बट एक्चुअल में कहानी है कि गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ बोला नहीं है, वो कोई भी EV गाड़ी लॉन्च कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बस ये है कि जो इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, जिन लोगों ने उसके रिगार्डिंग, फायर से रिगार्डिंग किसी ने इन्फॉर्मेशन या रिपोर्ट्स जब तक गवर्नमेंट को सबमिट नहीं होगी तब तक उस पर एक्शन लिया जाएगा। That's it, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो जो लास्ट वीडियो में गलती थी उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ, अगर मुझसे कोई गलती होगी तो प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। छोटा भाई समझ के, बड़ा भाई समझ के, जो भी समझ के आपको बोलना है बोल दीजिएगा। मैं उसको ट्रिम करने का सोच रहा था, पूरी ट्रिम में कहानी बिगड़ जाएगी, इसलिए मैंने टाइटल चेंज कर दिया। आई होप आप समझ गए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।